इस वीडियो में हम स्टॉम रड ओइल के डिटेलने बात करेंगे जिससे आपको इस तेल से जुड़ी सभी ज़रूरी जान करने जाएगे तो दोस्तो स्टॉम रड ओइल के बारे में लगातर कई दिनों से कमेंट सेक्षिति में बार बार पूछा जा रहा था तो पूरी और सही जानकारी के लिए आप बस इस वीडियो को अंतर तक जरूर देखते रहें इस ओईल का काम पूर्शों के sexual problems में जैसे के लिंग श्रेटिल लिया या एरेक्टार डिसफंक्शन यानि इरेक्शन का ना होना या फिर एक या दो मिनिट में ही वीरे का पतन हो जाना इसलिए किया जाता है तो अब जरूर डिटियल में जानते हैं कि इस ओईल के की ingredients क्या है और बाद में जानेंगे कि इस ओईल को कौन कौन और कैसे use कर सकता है तो इस ओयल में शतावरी, लॉंग, ड्राइफल, अकरकारा, कॉंच बीच, मालकंगनी, खुरासनी अजवायन, शुद्धकुचला, प्रतन जोद और बेस के लिए तिल के तेल का उप्योग किया है ये सभी वनसपतिया वातिशामक है, जो नसो के कारे को ठीक करने के लिए अच्छा काम करता है इस ओयल के यूज से नसो की कमजोरी और खुन के प्रावह में सुचा रूता आती है और ओयों के शितिलता और उदासिंता इससे दूर हो जाती है तो अब बात आती है कि इस ओयल को कौन-कौन यूज कर सकता है तो दोस्तों, जो लोग बार-बार कई सालों से जादा मैस्टूबेशन यानि हस्त मैथून करके कमजोरी का अनुभव कर रहे है और उस वज़े से उनको ठीक से एरिक्षिन नहीं होता या फिर सब कुछ ठीक होते हुए भी जो लोग प्रेमेच इजक्लेशन यानि शिग्रपतन अनुभव कर रहे हैं उनके लिए ये ओयल काफी अच्छा काम करता है स्ट्रेस या घबराट के वज़े से जो लोग तुरंट लिग कर जाता है यानि शिग्रपतन हो जाता है ऐसे लोगों के लिए ये ओयल उप्योगी है शारिक कमदोरी के वज़े से जो लोग अपने पाट्रा के साथ ठीक से समंदर ही बना सकते उनके लिए भी काफी अच्छा काम करता है ये ओईल पेनायल ब्रर्ड स्टेशन को इंप्रू करने के लिए बेनिफीशल है और ये आपका टाइम इंप्रू करने के लिए उफेक्टिवली काम करता pays तो बात आती है कि इस ओईल को कैसे यूज किया जाता है इस ओयल का प्रयोग हपते में 3-4 बार रात में सोने से पहले 4-5 डॉप लेके लिंग के उपर के पाट को छोड़ कर नेची के तरफ हलके हाथ से जब तक ओयल एबसॉप ना हो जाए तब तक मसाज करना चाहिए लेकिन बात में इसे धोने या फिर साफ करने के ज़रूरत नहीं है इंटर कोर्स के दोरान लांग लास्टिंग रिजर्ट के लिए आप इस ओयल को 20 मिट पहले 6-8 ड्रॉप लेके मसाज कर सकते हैं इस ओयल के और भी अच्छे रिजर्ट के लिए आप स्टॉम राइड कैपसूल के साथ इसे यूज़ कर सकते हैं और ये दोनों यानि स्टॉम राइड कैपसूल और ओयल कॉंबिनेशन में काफी अच्छा काम करता है तो दोस्तों ये थी जानकरी स्टॉम राइड ओईल की यदि आपको इस ओईल के बारे में कुछ इंफरमेशन चाहिए या फिर आपको स्टॉम राइड कैपसूल के बारे में जानना है तो डिस्क्रिशन में इनका लिंक दिया हुआ है आप वो लिंक जरूर चेख करें तो दोस्तों ये आशा करते हैं कि ये जानकरी आपके लिए जरूर फायदया उन रही होगी आप आपके इसे जोड़े सवाल हमें नीचे कोड़न स्बाक्स में जरूर लिख सकते हैं दोस्तों वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें हम बहुत ही जल्दी एक ऐसे ही informative वीडियो के साथ फिर से लोटेंगे तब तक लिए take care and stay healthy